सब्सक्राइब करें ABP Ganga.
हाँ, लोग हमेशा बार बार इस बारे में बोलते हैं कि अगर आपने पैंतीस साल पूरे कर लिए, पैंतीस साल पूरे कर लिए, तो मैं उनको ये बताना चाहता हूँ कि मेरे पैंतीस साल जो हैं, मेरा अब इंटरवल हुआ है। अब इंटरवल के फिल्म अभी जैसे कि फिल्मी अंदाज में बोला जाता है कि अभी इंटरवल के बाद का सेकंड हाफ मेरा शुरू होगा। बट ये पैंतीस साल बहुत ही रोमांचक रहे हैं, बहुत ही मज़ेदार रहे हैं, बहुत ही अच्छे रहे हैं, बहुत ही उतार चढ़ाव इस इन पैंतीस साल में देखने को मिले हैं। मगर हर उतार के साथ एक चढ़ाव आया है और हर चीज़ ने, हर एक्सपीरियंस ने मुझे कुछ ना कुछ दिया है। वरना एक छोटे से शहर का लड़का, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के क्लर्क का बेटा, पैंतीस साल पाँच सौ पंद्रह फिल्में करके यहाँ इस मुकाम तक पहुँचा है। तो इसमें आशीर्वाद तो है ही है, मगर इसमें हार्ड वर्क भी है और एक बिलीफ भी है, और ये सब उन लोगों के लिए प्रेरणात्मक भी है जो छोटे शहरों में रहते हैं या बड़े शहरों में रहते हैं, जो निम्न वर्गीय परिवार से आते हैं या जिनके पास इतने साधन नहीं होते हैं, तो उनको बताने का कि अरे भाई मेरा अगर कुछ हो सकता है तो किसी का भी कुछ हो सकता है। You only have to work hard and just believe in optimism. One day जो है वो एक रिटायर्ड जस्टिस गांगू जस्टिस <laughs> त्यागी के बारे में है, वो गांगुली जी मुझे याद आ गए। <laughs> तो और मैं हमेशा सोचता था कि कि ये जो जज होते हैं इनको, इनके पीछे एक इंसान होता है जो अपनी एक सोच रखता है, लेकिन कानून के दायरे में रहकर उनको फैसला देना पड़ता है। और तो ये अपना क्या सोचते होंगे। तो जब अशोक नंदा मुझे मेरे पास ये कहानी लेकर आए कि ऐसे जस्टिस जो हैं उनको, जस्टिस त्यागी जो हैं वो जिस दिन रिटायर होते हैं, एक महिला जैसे वो कोर्ट से निकलते हैं अपनी फाइनल स्पीच देकर, और एक महिला जिनका किरदार ज़रीना ज़रीना वहाब जी कर रही हैं, वो उनको एक थप्पड़ मारती है और आप बोलती है कि आप बिक गए। और फिर वो अपनी लाइफ को, अपने सारे मुकदमों को रिविज़िट करते हैं और उनको लगता है, जो उनको पता होता है कि ये चार लोग जो हैं इनको मुझे कानून में के दायरे में रहकर इनको, इन मुजरिमों को मुझे बेगुनाह बोलना पड़ा क्योंकि इनके ख़िलाफ़ सबूत नहीं इकट्ठे कर पाए और इनके ख़िलाफ़ बातें नहीं हो पाई। फिर वो उन चारों को ढूंढते हैं और उनको अपने हिसाब से इंसाफ देते हैं, बेसिकली उनको मारते हैं। तो मेरे हिसाब से ये बड़ा चैलेंजिंग कैरेक्टर था, क्योंकि वरना जो जस्टिस त्यागी की एक फैमिली है, उनकी बेटी की शादी हो रही है, वो सिंपल किस्म के इंसान हैं, लेकिन जब वो ढूंढते हैं तो वो उनको टॉर्चर करते हैं, उनको पकड़ते हैं और उनको मारते हैं। तो मैं इसका एक बैलेंस ढूंढना चाहता था एज एन एक्टर कि इन दोनों चीज़ों को बिना ड्रामेटिक हुए, बिना नाटकीय हुए कैसे किया जा सकता है। तो मुझे उसका आ, मौका मिला। एंड हमारे यहाँ न्याय जो है ना वो डिले हो जाता है, बहुत सारे केसेस हमारे यहाँ सॉल्व नहीं होते हैं, बहुत सारे पता नहीं कितने लाखों लोग जे, जेल में पड़े रहते हैं, उनको वकील नहीं मिलता है, उनको उनका बेल नहीं होती है because उनके लिए कोई लड़ने वाला नहीं है। तो ये उस तरह भी जो है जनता का, लोगों का ध्यान बटाएगी कि justice delayed is justice denied. But as an as a story teller I think it's an interesting film. नहीं, I think मन को तो एक एकाग्र करना ही पड़ता है, फिर उसकी लुक डिसाइड करनी पड़ती है, फिर उसकी बॉडी लैंग्वेज डिसाइड करनी पड़ती है। जैसे मैंने इसमें पूरी फिल्म में अपने कंधे जो हैं वो पीछे रख के बात की है, because मुझे मुझे लगता था कि ये थोड़ा डिफरेंट लगेगा। सिमिलर किस्म के आयु के लोगों के रोल करने के साथ साथ मेंटली कैसे उसका सेटअप चेंज करना है, फिज़िकली कैसे लगना है, बात करने का अंदाज़ क्या होना चाहिए, उस सब पे तो काम जाएगा, तभी तो लोग कहेंगे कि अच्छा काम करता है, तभी तो आपका इंट्रोडक्शन अलग लोगों से, भीड़ से हटकर होता है। और ख़ासकर अब मैं एक्टिंग स्कूल चलाता हूँ तो मुझे लगता है कि मेरे स्टूडेंट जो हैं मेरी फिल्म देख के ये ना कहें कि अरे बाबा ये हमारे टीचर हैं, तो थोड़ी एक्स्ट्रा मेहनत करनी पड़ती है। और जैसे जैसे वक्त गुजरता जाता है आपकी खुद की समझ भी बढ़ती जाती है कैरेक्टर्स के लेकर, तो उस समझ को अपने प्रोफेशन में इस्तेमाल करना बहुत ज़रूरी है। मेरे लिए kashmir का इशू सबसे बड़ा है, मेरे लिए आर्टिकल-370 का हटना बहुत ज़रूरी है, मेरे लिए kashmir में जितने ज़्यादा जितनी जल्दी कश्मीरी पंडित वापस आएँ या उनके साथ जो आज से उनतीस साल पहले अन्याय हुआ है उसको, वो बहुत बड़ा इशू है। एंड मुझे उम्मीद है कि प्रेजेंट सरकार अब उसकी तरफ कुछ और कदम उठाएगी, क्योंकि इवन जो अलगवादियों को अंदर किया है या टेररिज्म को ख़त्म करने के लिए कदम उठाए हैं वो भी उस तरफ अग्रसर हैं। But the only solution to Kashmir problem is abolishing article-370, ये मुझे ऐसा लगता है। हाँ, मुझे बड़ी खुशी है कि आज मैंने अपनी ऑटोबायोग्राफी का पोस्टर जो है lessons life taught me unknowingly, वो अमेज़ॉन पर और फ्लिपकार्ट पर उसका प्री ऑर्डर शुरू हो गया है। ये मेरी पूरी जीवनी का एक निचोड़ है। हालांकि मैंने अपनी जीवनी स्टेज पर भी की है, कुछ भी हो सकता है जो है वो मेरे जीवनी पर आधारित है। बट जब मैं स्ट्रगलिंग एक्टर था तो मैं बहुत सारे लोगों की जीवनी पढ़ता था, जैसे इंग्रिड बर्गमन है, चार्ली चैपलिन है, इनकी जीवनी जब पढ़ता था तो मुझे प्रोत्साहन मिलता था कि अगर इनकी लाइफ में ये सब हुआ और इसके बाद भी ये कुछ बने, तो अगर मुझे लगता है कि मेरी जीवनी पढ़कर कुछ लोगों को जो कुछ बनना चाहते हैं अगर उनको प्रोत्साहन मिले तो मुझे अच्छा लगेगा। तो ज़रूर ख़रीदिए।